जून का महीना खत्म होने को है, ऐसे में किसान भाइयों मूली की बुआई शुरू कर सकते हैं। किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आपको मूली की बुआई की ऐसी तीन विधियों के बारे में बताएँगे, जिसे आप अपनाकर बारिश के अनियमित पानी से अपनी मूली की फसल को आसानी से बचा सकते हैं, जिसमें मुख्य विधि है बेड विधि तथा मेड़ विधि, जिसे हम वीडियो में आगे विस्तार से बताएँगे। किसान भाइयों, इस मौसम में अगर मूली की फसल आप उगा लेते हैं अपने खेत में तो आपको बेहतरीन रेट मिलेगा, क्योंकि इस समय जो है मूली को उगाना बहुत ही कठिन है। जैसे सर्दियों के मौसम में बहुत आसान होता है, वैसे ही इस मौसम में बहुत ही कठिन कार्य है। किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं Vijay मौर्य और आप देख रहे हैं YouTube channel number one Kheti Baadi। जिन किसान भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर दें, ताकि कोई भी वीडियो हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मूली की बुआई के लिए सर्वप्रथम ऐसे हम खेत का चुनाव करेंगे जहां बारिश के मौसम में ज़्यादा देर तक पानी जमा ना हो। सर्वप्रथम हम कल्टीवेटर से अपने खेत की जुताई कर लेंगे। उसके बाद जो 20 किलो यूरिया, पोटाश, सुपर और डीएपी मिलाकर खेत में अच्छी तरह से छिड़काव कर लेंगे एक एकड़ खेत में। प्लस उसमें जो है चार किलो जो है मूली का बीज। नॉर्मल तरीके से आप देख पा रहे होंगे कि मूली की बुआई सर्दियों के मौसम में ऐसे ही किया जाता है, पर यह बारिश के मौसम में ज़्यादा सक्सेस नहीं है, क्योंकि जो है ऐसे क्यारियों में विभाजित करके जो मूली की बुआई की जाती है उसमें पानी बरसात के मौसम में जाम हो जाता है, जिससे जो है हमारी फसल बर्बाद हो जाती है। तो इस विधि से बरसात के मौसम में मूली की खेती ना ही करें तो बेहतर है। दूसरी विधि आपको हम बताने जा रहे हैं वह है मेड़ विधि। अगर किसान भाई इस विधि से लगाते हैं तो उन्हें अत्यधिक लाभ कमाने का मौका मिल सकता है। कि देख पे, देख पा रहे होंगे कि आप कितना हंड्रेड परसेंट जर्मिनेशन हमारे खेत में हुआ है मूली के बीज का। इसमें जो है एक फ़ायदा और है कि जैसे आप बारिश के मौसम में इस बीज से लगा रहे हैं तो बारिश का पानी जो ये नाली के माध्यम से खेत से बाहर चला जाता है, जिससे पौधे को नुकसान नहीं होता बारिश के पानी से। और अगर जो है अगर बारिश नहीं हो रही तो नाली के माध्यम से आप सिंचाई भी कर सकते हैं। तो ये हो गई आपकी मेड़ विधि। अगर इस बीज से अगर किसान भाई लगाते हैं तो उन्हें जो है मूली बहुत पतली और लंबी होती है, जिससे मार्केट में अच्छा लाभ मिलता है। किसान भाइयों, आप जिस भी खेत में मूली लगा रहे हैं बरसात के मौसम में, उस खेत में जो है गोबर की खाद डालने से बचें। अगर आप गोबर की खाद डालते हैं तो जड़ें काली हो जाएंगी, जिससे आपकी मूली देखने में उतनी अच्छी नहीं लगेंगी। किसान भाइयों, तीसरी विधि हम बताने जा रहे हैं आपको, जिसका नाम है बेड विधि। बेड विधि जो है खेत में अच्छी तरह रोटावेटर से जुताई करके आप पाटा लगा के जो उसे कियारियों में विभाजित कर देंगे। जिस प्रकार कियारियों में जो है मेड़बंदी किया जाता है, मेड़ बांधा जाता है, उसी प्रकार जो है आप देख पा रहे होंगे कि हमारे जो है मूली अभी एक हफ्ते का हो गया है। जिस दिन हम बुआई किए थे उसी दिन जो है बारिश हो गई थी, लेकिन फिर भी बेड विध से बुआई किए थे, इस वजह से मूली आपको दिखने को मिल रही है, अन्यथा अब तक ये ख़त्म हो गई होती। मेड़ विध जो होती है, क्यारियों में जो मेड़ विध होती है उसमें मेड़ बांधा जाता है, और बेड विध में जो है खेत में क्यारी क्यारी जैसे माध्यम से नाली बना दिया जाता है, जिससे जो है ये बेड की तरह बन जाता है और जो है बारिश का पानी जो है ये इस पे नहीं रुक के नाली के माध्यम से जो है खेत से बाहर निकल जाता है। तो किसान भाइयों, बरसात के मौसम में सबसे सक्सेसफुल विधि यही है। आप इसी विधि से अपने खेत में मूली लगाएं तो आपको फेल होने का चांस 100% ख़त्म हो जाएगा। किसान भाई, अब की बार मौसम में आप इस विधि से ज़रूर लगाएं। आप देख पा रहे होंगे हमने कैसे अपने खेत को जो है क्यारियों में नाली के माध्यम से विभाजित कर दिया है, और देख ही पा रहे होंगे कि एक भी पानी जो है क्यारियों में ऊपर नहीं लगा हुआ है। तो ये बहुत ही सक्सेसफुल है, आप ऐसे लगाएं। और जो है इस तरह से मूली की खेती करने से अगर मान लीजिए बारिश नहीं हो रही है तो आप नाली में पानी लगा के हाथी के माध्यम से जो है इसमें पानी का छिड़काव करके अच्छी उपज ले सकते हैं। किसान भाइयों, बरसात के मौसम में बहुत ही कठिन कार्य है मूली की खेती करना। यही कारण है कि मार्केट में आपको अच्छा रेट मिलता है, अच्छा नहीं बहुत ही अच्छा रेट मिलता है, 40 से 50 रुपये प्रति केजी। आप जैसा कि देखते होंगे कि सर्दियों के मौसम में 4 से 5 रुपये मिलना बहुत ही कठिन कार्य हो जाता है। वहीं पे अगर गर्मियों के मौसम में या बरसात के मौसम में अगर देखते होंगे तो आपको कितना फ़र्क देखने को मिल सकता है। किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।